हेलो दोस्तों, आप भी एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हो और क्या दोस्तों आपके एंड्रॉयड फ़ोन में काफ़ी ऐड आते हैं? आप दोस्तों अपने एंड्रॉयड फ़ोन के इंटरनेट को जैसे ही चालू करते हो वैसे ही दोस्तों काफ़ी ऐड आना स्टार्ट हो जाता है। आप दोस्तों व्हाट्सएप पे चैटिंग करते हो या फिर वीडियो कॉल पे बात करते हो या फिर दोस्तों मूवी देखते हो, यूट्यूब देखते हो, कुछ भी दोस्तों देखते हो, आपके फ़ोन में एक ऐड आना स्टार्ट हो जाता है। दो मिनट बाद, चार मिनट बाद, पाँच मिनट बाद दोस्तों आपके फ़ोन में एक ऐड आता है। उस ऐड से दोस्तों आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए हो, बहुत सारे सेटिंग्स को अप्लाई कर लिया, फिर भी दोस्तों वो ऐड जो है वो हटा नहीं है, फिर भी आपके फ़ोन में वो ऐड आता ही रहता है। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में सिर्फ तीन सेटिंग के बारे में बताऊंगा। अगर दोस्तों आप वो तीन सेटिंग अपने एंड्रॉयड फ़ोन में अप्लाई कर लिए तो दोस्तों आपके फ़ोन का जो Add problem है वो दोस्तों पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। तो जो दोस्तों आपके फ़ोन में ऐड आता है वो ऐड नहीं आएगा सिर्फ ये तीन सेटिंग करने के बाद। तो वीडियो को दोस्तों शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो Knowledge GuruJi. तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन के Add problem से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए हो। तो दोस्तों परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आपका हंड्रेड परसेंट जो Add problem है, आपके फ़ोन में ऐड आता है, वो दोस्तों पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले दोस्तों आपको ये समझना है कि ऐड आता कहाँ से है। फ़ोन में दोस्तों ऐड क्यों आता है। नया फ़ोन लिए थे तो ऐड नहीं आता था, लेकिन दोस्तों जैसे जैसे आपका फ़ोन पुराना होते गया, आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन को यूज़ करते गए, तो ऐड दोस्तों आना स्टार्ट आखिर हुआ कहाँ से। ऐड दोस्तों स्टार्ट होता है आप दोस्तों अपने फ़ोन में एप्लीकेशन को जो डाउनलोड करते हो, कुछ कुछ दोस्तों ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो दोस्तों आपके फ़ोन में ऐड चलाना चालू कर देते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप उस एप्लीकेशन को फाइंड करना है। तो फाइंड कहाँ से दोस्तों करना है, तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखता है ऐप्स का। ऐप्स में दोस्तों चले जाना है आपको और यहाँ पे मैनेज ऐप्स का एक ऑप्शन दिखता है। मैनेज ऐप्स में आपको क्लिक करना है एंड दोस्तों यहाँ पे आपको वो एप्लीकेशन को फाइंड करना है जिसको दोस्तों आपने डाउनलोड नहीं किया है और दोस्तों यहाँ पे वो एप्लीकेशन मौजूद है। मान लीजिए दोस्तों आप किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए हो लेकिन यहाँ पे वो एप्लीकेशन शो कर रहा है, तो सिंपली से दोस्तों आपको करना क्या है, मान लीजिए मैंने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो यहाँ से दोस्तों इस पर आपको क्लिक करना है। एंड दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे अनइंस्टॉल नहीं करना है। सबसे पहला बात दोस्तों आपको यहाँ पे अनइंस्टॉल नहीं करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको क्लियर डेटा करना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपने एप्लीकेशन को डिलीट करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्लियर डेटा पहले कर देना है। यहाँ पे क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करके ओके कर देना है। तो यहाँ जो डेटा है दोस्तों इस एप्लीकेशन का वो मेरे फ़ोन से डिलीट हो गया। अब दोस्तों इस एप्लीकेशन को मैं यहाँ से अनइंस्टॉल कर सकता हूँ। पहले दोस्तों आप क्लियर डेटा किया करो, उसके बाद अनइंस्टॉल किया करो।
तब जाके दोस्तों आपका प्रॉपर जो एप्लीकेशन है वो पूरी तरीके से डिलीट होगा। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक चीज़ और फाइंड करना है। मान लीजिए आप किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड किए हो, ऐड आता है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको मान लीजिए इसमें ऐड अगर आता होगा, मुझे दोस्तों नहीं पता इसमें ऐड आता है कि नहीं आता, लेकिन दोस्तों अगर आपको पता होगा कि आपको ऐड आता है इस एप्लीकेशन में, और दोस्तों अगर आपको भी नहीं पता होगा तो आपको दोस्तों उस एप्लीकेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाता है रिस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज, तो इस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। एंड दोस्तों यहाँ से दोनों ऑप्शन बंद करके आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इससे दोस्तों क्या होता है कि ये एप्लीकेशन ना आपका मोबाइल डेटा यूज़ कर पाएगा ना ही वाईफाई यूज़ कर पाएगा। जब भी दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा, जैसे ही तो इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो सबसे पहला दोस्तों आपको ये मोबाइल डेटा का ऑप्शन मांगेगा। तो आप दोस्तों मोबाइल डेटा पे क्लिक करके ओके करके इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। एंड दोस्तों जब इस एप्लीकेशन का काम नहीं है तो आपको दोस्तों मोबाइल डेटा को ऑफ करके इस एप्लीकेशन को बंद कर देना है। मतलब कि दोस्तों डेटा इसको नहीं देना है, जिससे दोस्तों ये बैकग्राउंड में नहीं चल पाएगा। अब बैकग्राउंड में दोस्तों जब नहीं चलेगा तो कोई भी ऐड नहीं आएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यही सब काम करना है। आप दोस्तों अपने फ़ोन में एप्लीकेशन को फाइंड कर लीजिएगा। एंड दोस्तों दूसरा नंबर सेटिंग करने के लिए आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आपको डेवलपर ऑप्शन ऑन करना है। जिसको दोस्तों डेवलपर ऑप्शन ऑन करने नहीं आता है वो तो वो दोस्तों यहाँ पे वीडियो पूरा देखें। यहाँ पे दोस्तों एक ऑप्शन दिखा रहता है M I U I version. इस इस पे दोस्तों आपको सेवन टाइम टैप करना है। सात बार जैसे ही टैप करोगे आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाता है। डेवलपर ऑप्शन मिलता कहाँ पे है दोस्तों, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स में चले जाना है और यहीं पे दोस्तों आपको नीचे की तरफ डेवलपर ऑप्शन खुल के आ जाता है। इस पे दोस्तों आपको क्लिक करना है और यहाँ पे बाई डिफ़ॉल्ट आपका ऑन रहता है डेवलपर ऑप्शन। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक सेटिंग को सर्च करना है। अभी मैं दोस्तों उस सेटिंग को बताता हूँ। पे देख लीजिए लिखा हुआ बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, ये दोस्तों आपका स्टैंडर्ड लिमिट पे सेट होगा। मैं दोस्तों कई बार ये वीडियो में बताया हूँ आपको दोस्तों स्टैंडर्ड लिमिट पे सेट नहीं करना, नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे क्लिक करना है। इससे दोस्तों क्या होता है कि आपका एप्लीकेशन बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन काम नहीं करेगा। और जब दोस्तों आपके फ़ोन में बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन काम नहीं करेगा, बंद रहेगा, तो दोस्तों ऐड जो है वो बंद ही रहेगा। जब एप्लीकेशन दोस्तों बंद रहेगा तो ऐड भी बंद ही हो जाएगा। तो इसको दोस्तों नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे आपको क्लिक करके यूज़ करना है। कभी भी दोस्तों आपको स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड पे यूज़ नहीं करना है। तो ये था दूसरा नंबर सेटिंग। अब बात करते हैं तीसरा और आखिरी नंबर सेटिंग के बारे में। तो तीसरा और आखिरी नंबर सेटिंग के लिए दोस्तों आपको पूरी तरीके से बैक चले जाना है। एंड दोस्तों आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन होता है ज़रूर से क्रोम ब्राउज़र, आप दोस्तों यूज़ भी करते होगे क्रोम ब्राउज़र। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करना है। और थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेटिंग्स में चले जाना है क्रोम ब्राउज़र के। क्रोम ब्राउज़र के सेटिंग्स में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाता है साइट सेटिंग का। आपको दोस्तों यहाँ पे एक साइट सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए साइट सेटिंग का, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन सर्च करना है अभी मैं दोस्तों वो ऑप्शन को दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सर्च करना पॉपअप एंड रिडायरेक्ट्स, इस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। इसका दोस्तों मतलब क्या होता है, अगर दोस्त अगर दोस्तों आपको यह चालू होगा तो आपको दोस्तों यहाँ से बंद कर देना है। इसमें दोस्तों क्या होता है, जब भी आप क्रोम ब्राउज़र को यूज़ करते हो तो दोस्तों क्या होता है, एक स्क्रीन पर पॉपअप आता है एंड दोस्तों ऑटोमेटिकली वो उस एप्लीकेशन पे आपको रिडायरेक्ट कर देता है। आप टच नहीं करोगे तो भी दोस्तों आपको उस एप्लीकेशन पे रिडायरेक्ट कर देता है, कभी प्ले स्टोर पे तो कभी किसी चीज़ पे दोस्तों रिडायरेक्ट कर देता है। तो इस सेटिंग को दोस्तों आप बंद रखोगे तो जब भी दोस्तों आप क्रोम ब्राउज़र को अपने यूज़ करोगे तो कभी भी दोस्तों ना ही आपके फ़ोन में कोई पॉपअप आएगा और ना ही दोस्तों आपको किसी पेज पर रिडायरेक्ट करेगा। तो इसको ज़रूर से दोस्तों आप बंद कर दीजिएगा अपने क्रोम ब्राउज़र के अंदर। तो यही तीन सेटिंग था दोस्तों। अगर ये तीन सेटिंग अगर आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर लिए तो दोस्तों आपका जो Add problem है वो पूरी तरीके से दोस्तों सॉल्व आउट हो जाएगा। तो I hope दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा। वीडियो दोस्तों पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।